Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज हम ladies के लिए फैंसी sweater का डिज़ाइन लेकर आए हैं। बहुत ही स्टाइलिश और यूनिक सा डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को आप ladies sweater, ladies jacket, ladies cardigan, girl sweater, girl frock आप बहुत ही ईजिली अप्लाई कर सकती हैं। बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन है और बहुत ही ईजिली बन के तैयार भी हो जाता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सिक्सटीन के मल्टीपल फंदे लेने होंगे, प्लस थ्री फंदा हमें एक्स्ट्रा रखना है और ये हमारा डिज़ाइन एट रो में बन के कंप्लीट होगा। तो चलिए इस तरह से हम देखिए सिलाई को ऐसे निकाल लेंगे। देखिए यहाँ पे एक फंदा हम, ये डिज़ाइन का हमारा फर्स्ट रो है राइट साइड। पहला फंदा इस तरह से देखिए हम सीधा बनाएंगे। पहला फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा और सीधा बनाएंगे इस तरह से। तो देखिए यहाँ पे हम दो फंदा सीधा बुन लिए हैं। अब देखिए धागे को ऐसे आगे की साइड से पीछे घुमाना है और दो फंदों का एक फंदा कर लेना इस तरह से। देखिए फिर से धागे को आगे से पीछे लेके जाएंगे, दो का एक करना है। फिर से धागे को आगे से पीछे लेके जाएंगे घुमा के और दो का एक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे दो फंदा मैंने सीधा बनाया, एक जाली बनाई, दो का एक किया, एक जाली बनाया, फिर से देखिए दो का एक किया, एक जाली बनाया, फिर से दो का एक फंदा किया और आगे साइड से ऐसे फिर से हम धागे को घुमाएंगे जाली बनाने के लिए और एक फंदा हम बीच का इस तरह से आगे लाएंगे और एक फंदा ऐसे पीछे लेके जाएंगे और ऐसे देखिए लेफ्ट वाले सिलाई में हम उतारेंगे और तीन फंदों का एक फंदा कर लेना है। यहाँ पे तीन फंदों का एक फंदा कर लेना है पीछे की साइड से। और फिर से देखिए धागे को आगे साइड से इसे घुमा के पीछे ले जाना है, दो का एक करना है। फिर से धागे को आगे से पीछे ले जाएंगे, दो का एक करेंगे। देखिए अब, अब हम सिलाई को देखिए ऐसे लेके जाएंगे इस तरह से, इस तरह से नहीं करना है, हमें आगे की साइड से इसे दो का एक करना है। फिर से सिलाई में देखिए धागे को ऐसे पीछे घुमा के लेके जाना है और दो का एक करना है आगे की साइड से इस तरह से। तो देखिए तीन फंदों का एक फंदा किया, एक जाली बनाई, फिर से दो फंदों का एक फंदा किया, एक जाली बनाई, दो फंदों का एक फंदा किया, एक जाली बनाई, दो फंदों का एक फंदा किया। यहाँ पे एक फंदे को छोड़ के इन्हीं सोलह फंदों को हमें बार बार रिपीट करना है। अब देखिए फिर से धागे को आगे की साइड से पीछे लेके जाएंगे, एक फंदा सीधा बनाना है ऐसे। फिर से देखिए धागे को आगे से ऐसे पीछे ले जाना है, अब दो का एक करना है यहाँ पे।
धागे को आगे से पीछे ले जाना है, दो का एक पीछे की साइड से। देखिए, फिर से धागे को आगे से पीछे ले जाएंगे, दो का एक करेंगे पीछे की साइड से। देखिए बैक साइड से दो का एक फंदा कर लेंगे, धागे को फिर से आगे से घुमा के पीछे ले जाना है। अब देखिए यहाँ पे तीन फंदा जो हमारा है, एक फंदे को हम आगे लाएंगे, बीच वाले फंदे को आगे ला लेके जाना है और देखिए इस तरह से सिलाई में उतार के तीन फंदों का एक फंदा कर लेना है पीछे की साइड से। देखिए ऐसे फिर से धागे को आगे से पीछे लेके जाएंगे। अब देखिए ये दो दो फंदा है, इसे हम इस साइड से देखिए आगे की साइड से इसे दो का एक करना है। इसे धागे को आगे से पीछे लेके जाना है, दो का एक करना है इस तरह से आगे की साइड से। फिर से देखिए धागे को आगे से पीछे लेके जाना है, दो फंदों का एक फंदा करना है आगे की साइड से ऐसे। फिर से धागे को आगे से पीछे लेके जाएंगे, एक फंदा सीधा और लास्ट का फंदा भी हम इस तरह से सीधा बनाएंगे। इस तरह से हमने फर्स्ट रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए डिजाइन का सेकेंड रो है बैक साइड। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे और सारे फंदे को देखिए इस तरह से हमें उल्टा उल्टा बना लेना है। बैक साइड से सारे फंदे को उल्टा उल्टा हम इस तरह से बुनेंगे। पूरी रो हमें उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेनी है। देखिए दो सिलाई बुनने के बाद अब हम आते हैं थर्ड रो की तरफ। देखिए हमारा थर्ड रो है राइट साइड, पहला फंदा स्लिप कर लेना है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, देखिए इस तरह से एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदे को स्लिप करना है, एक फंदा सीधा बनाना है। धागे को आगे ऐसे घुमाएंगे, आगे की साइड से पीछे घुमा के अब यहाँ पे हम छः फंदा सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः, इस तरह से एक फंदा स्लिप करना है, एक फंदा सीधा, एक जाली, दो, चार, छः, छः फंदा में सीधा बना लेना है। देखिए अब तीन फंदों में से हमें बीच का फंदा आगे लाना है और पहला फंदा हमें बीच में लेके जाना है इस तरह से। देखिए ऐसे हमें सिलाई में उतार लेना है तीनों फंदों को। और पीछे की साइड से तीन फंदों का एक फंदा करना है इस तरह से, तीन फंदों का एक फंदा ऐसे कर लेंगे। अब फिर से छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः। छः फंदा यहाँ पे सीधा बनाना है, दो, चार, छः। अब धागे को आगे साइड से घुमा के हम पीछे ले जाएंगे ऐसे। बीच का फंदा हमें सीधा बनाना है इस तरह से। फिर से धागे को आगे से पीछे लेके जाना है और छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः। छः फंदा में सीधा बुन लेना है। अब तीनों फंदों में से बीच का फंदा हमें आगे लाना है और ये पहला फंदा पीछे लेके जाएंगे इस तरह से। तीन फंदों का एक फंदा करना है पीछे की साइड से इस तरह से। छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः। आगे साइड से, से पीछे धागे को लेके जाएंगे और दो फंदा हम सीधा बना लेंगे। अब देखिए डिजाइन का फिफ्थ रो है, राइट साइड पहला फंदा स्लिप कर लेना है, एक फंदा सीधा इस तरह से धागे को आगे से पीछे लेके जाना है, छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः, इस तरह से छः फंदे को सीधा बनाना है। अब बीच का ये जो तीन फंदा हमारा है, बीच वाला फंदा हम आगे लाएंगे इस तरह से और फिर से लेफ्ट वाले सिलाई में उतार के तीन फंदों का एक फंदा करना है पीछे की साइड से इस तरह से। देखिए ऐसे छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः। फिर से देखिए धागे को आगे से पीछे ले जाना है और एक फंदा सीधा। फिर से धागे को आगे से पीछे ले जाएंगे, छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः। फिर से यहाँ पे तीन फंदों का एक फंदा करना है, बीच वाला फंदा आगे लाना है और पहला फंदा बीच में और तीनों फंदों को लेफ्ट वाले सिलाई में उतार के तीन फंदों का एक फंदा कर लेना है पीछे की साइड से। छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः। फिर से धागे को आगे से पीछे ले जाना है और दो फंदा हम सीधा बुन लेंगे इस तरह से। अब देखिए डिजाइन का सेवेंथ रो है, राइट साइड पहला फंदा स्लिप कर लेना है और धागे को देखिए पीछे ही रखेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर से आगे की साइड से पीछे लेके जाना है धागे को, छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः।
फिर से तीन फंदों में से हमें बीच का फंदा आगे लाना है और पहला फंदा बीच में लेके जाना है और ऐसे सिलाई में उतार के तीन फंदों का एक फंदा कर लेना है पीछे की साइड से इस तरह से। छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः। फिर से धागे को आगे साइड से पीछे लेके जाएंगे, बीच का फंदा इस तरह से सीधा बना लेंगे और एक हमारे यहाँ पे जाली बनेगी। फिर से धागे को हम पीछे लेके जाएंगे आगे से घुमा के, छः फंदा सीधा, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः। फिर से बीच का फंदा हम तीनों फंदों में से बीच का फंदा आगे लाएंगे और ये पहला फंदा हम बीच में लेके जाएंगे इस तरह से। तीन फंदों का एक फंदा करना है पीछे की साइड से ऐसे। छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, छः। धागे को आगे से पीछे लेके जाना है, दो फंदा सीधा बना लेना है। देखिए यहाँ तक हमने एट रो कंप्लीट कर ली है इस तरह से। फिर से यहाँ से हम एट रो बुनने के बाद यहाँ से फिर से फर्स्ट पैटर्न रिपीट करेंगे। ये डिज़ाइन का हमारा नाइन्थ रो है, राइट साइड एक सिलाई आपको और बुन के दिखा दे रहे हैं। देखिए इस तरह से पहला फंदा स्लिप कर लेना है, एक फंदे को सीधा बुनेंगे, धागे को आगे से पीछे लेके जाना है और दो का एक करना है पीछे की साइड से ऐसे। फिर से धागे को आगे से पीछे लेके जाएंगे, दो फंदों का एक फंदा करेंगे पीछे की साइड से। फिर से हमें धागे को आगे से पीछे लेके जाना है, दो फंदों का एक फंदा करना है। अब यहाँ पे देखिए धागे को फिर से आगे से पीछे लेके जाएंगे और बीच का फंदा आगे लाना है इस तरह से। दो फंदों का एक फंदा करेंगे, सॉरी तीन फंदों का एक फंदा करेंगे पीछे की साइड से इस तरह से बैक साइड से। धागे को आगे से फिर से घुमा के पीछे ले जाएंगे। अब देखिए आगे की साइड से ऐसे दो फंदों का एक फंदा करना है इस तरह से। फिर से आगे की साइड से धागे को पीछे ले जाएंगे, दो फंदों का एक फंदा करना है आगे की साइड से। फिर से धागे को आगे से पीछे लेके जाना है घुमा के, दो फंदों का एक फंदा कर लेना है इस तरह से। धागे को आगे से पीछे ले जाएंगे, फिर से बीच का फंदा इस तरह से हमें सीधा बना लेना है। सेम प्रोसेस हमें फिर से यहाँ पे भी रिपीट करना है।
देखिए हमारा डिज़ाइन इस तरह से बन के आएगा। थोड़ा सा और मैंने बुन के इतना रखा हुआ है। देखिए इस तरह से, देखिए इसी तरह से हमारा डिज़ाइन बन के आएगा। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.